विधानसभा चुनाव 2023 की मतगणना के बाद अब जिले के छह विधानसभाओं में परिणाम की घोषणा के साथ साथ नव निर्वाचित विधायक भी बन चुके हैं। किंतु जिस प्रकार से जिले की छह विधानसभा में सड़सठ प्रत्याशी चुनावी मैदान में थे, उसमें से लगभग आधा सैकड़ा से भी अधिक प्रत्याशियों की जमानत जब्त हो चुकी है। वह उनके द्वारा जमा की गई हुई राशि भी अब चुनाव आयोग के द्वारा जब्त कर ली जाएगी, जिसमें से बहुत से ऐसे निर्दलीय प्रत्याशी भी थे जो अपनी जीत का दावा कर रहे थे, उनकी भी जमानत अब जब्त हो चुकी है।
आपको बता दें कि विधानसभा चुनाव 2023 की मतगणना के बाद देर रात तक जिले के छह विधानसभा में जीते हुए प्रत्याशियों की घोषणा के साथ ही जिला निर्वाचन अधिकारी के द्वारा सभी को प्रमाण पत्र भी वितरित कर दिए गए। उसके बाद जिले के छह विधानसभा में भाजपा और कांग्रेस के ही ऐसे प्रत्याशी थे जिन्होंने अपनी जमानत बचाई है, किंतु बहुत से ऐसे प्रत्याशी थे जो त्रिकोणीय संघर्ष करने की बात के साथ साथ अपनी जीत का दावा भी कर रहे थे, जिनकी भी करारी हार के साथ साथ जमानत भी जब्त हो चुकी है। जिन्होंने निर्वाचन फॉर्म भरते समय जो राशि जमा की थी वह राशि भी अब चुनाव आयोग जब्त कर लेगा, जिसमें सामान्य वर्ग के प्रत्याशी को जमानत के लिए दस हजार रुपये जमा करना था, वहीं S C S T category की प्रत्याशी को पाँच हजार रुपये की राशि जमा करनी होती है। जिसमें चुनाव आयोग की मंशा जमानत राशि जमा करने के पीछे यही मकसद होता है कि यदि प्रत्याशी कम वोटों में चुनाव लाता है, यदि प्रत्याशी को चुनाव में कम वोट लेता है तो विधानसभा के वोटर की तुलना में अनुमानित वोट नहीं ले पाते हैं तो उनकी जमानत राशि चुनाव आयोग जब्त कर लेता है। तो यही स्थिति बालाघाट जिले की छह विधानसभाओं में देखने को मिली। यहाँ पर सड़सठ प्रत्याशियों से विधानसभा चुनाव मैदान में थे, जिसमें से मात्र छह विधानसभा में भाजपा और कांग्रेस के ही प्रत्याशी अपनी जमानत बचा पाए वह बाकी सभी निर्दलीय व कुछ दलों के पार्टियों के प्रत्याशी अपनी जमानत तक नहीं बचा पाए, जिसमें बालाघाट विधानसभा से विशाल बिसेन, वारासिवनी विधानसभा से मनोज लिल्लारे, कटंगी विधानसभा से केसर बिसेन, प्रशांत भाव मेश्राम, लांजी विधानसभा से ज्योति ईश्वर उमरे, बैहर विधानसभा से फतेह सिंह कमलेश और परसवाड़ा विधानसभा से कंकर मुंजारे भी ऐसे प्रत्याशी हैं जो अपनी अपनी विधानसभा में त्रिकोणीय संघर्ष के साथ साथ अपनी अपनी जीत का दावा कर रहे थे, किंतु जीत तो दूर की बात, यहाँ अपनी जमानत राशि तक नहीं बचा पाए।